तो जी हाँ, नमस्कार दोस्तों, मैं विवेक सिंह फिर से आपके लिए एक नई वीडियो, एक नई जानकारी के साथ लेके आ गया हूँ। आज का इस वीडियो के माध्यम से दोस्तों हम लोग यह जानने वाले हैं कि आखिर भैया कितने सिलेंडर का इंजन लेने से ज़्यादा आटा का पिसाई होगी, हमें कितने सिलेंडर का इंजन फिट करना चाहिए आटा चक्की में। अब यहाँ पे दोस्तों आपको जानना यह जरूरी है कि आपको कितने इंची का चक्की लेना है। ये वीडियो दोस्तों खास मैं उन लोगों के लिए बना रहा हूँ जो इंजन के द्वारा अपने घर गांव में आटा चक्की को चलाना चाहते हैं। हम जानते हैं कि अधिकतर लोग 100% में 60 से 70% लोग मोटर के द्वारा ही अपनी चक्की को चलाते हैं, मगर अभी भी काफ़ी भारत में ऐसा जगह है जहाँ पे लाइन का, इलेक्ट्रिसिटी का सुविधा नहीं है, जहाँ पे मोटर की, सॉरी दोस्तों, इंजन की मदद से आटा चक्की या एक्सपेलर या हल्दी चक्की को चलाया जाता है। आपको सबसे पहले दोस्तों चूज करना है कि भैया आपको कितने इंची का चक्की, कितने सिलेंडर का ऐसा इंजन के साथ चलाना चाहिए। सबसे पहले अगर आप एक 16 इंची का आटा चक्की लेना चाहते हैं तो 16 इंची के साथ आपको परफेक्ट है 22 HP का 1 सिलेंडर का ऐसा इंजन। अगर आप 20 इंची का भी आटा चक्की लेना चाहते हैं तब भी आपके लिए परफेक्ट है एक सिलेंडर का 22 HP Eicher engine. अगर आप उससे बड़ी भी लेना चाहते हैं तो आपके लिए एक सिलेंडर 22 HP का आयसर इंजन ही परफेक्ट है। 30 इंची तक आराम से चलेगा, कहीं से भी दिक्कत नहीं आएगी, बशर्ते आपको सिंगल सिंगल चक्की ही चलाना पड़ेगा। अगर आप एक साथ 30 इंची का चक्की और एक्सपेलर चलाओगे तो नहीं चलेगा। बशर्ते आपको ध्यान देना है कि अगर 1 सिलेंडर 22 HP का इंजन है तो आपका सिर्फ सिंगल चक्की ही चलेगा, चाहे 16 इंची भी चल जाएगा आराम से, 20 इंची भी चलेगा, 24 इंची भी चलेगा और 30 इंची का भी 1500 का आरपीएम करने के बाद फुल आरपीएम में आराम से 30 इंची का चक्की भी चलेगा। लेकिन बशर्ते ज्वाइंट में और कोई मशीन नहीं चलेगा, सिंगल सिंगल आपको चक्की ही चलाना पड़ेगा। और दोस्तों मैं बता दूं आपको, आटा चक्की में आरपीएम को लेकर जितना बड़ा आटा चक्की होता है उतना उसका आरपीएम को देना पड़ता है। जैसे मान लो अगर आपका एक 16 इंची का चक्की है तो भैया 750 800 आरपीएम चलेगा। 24 इंची में हल्का आरपीएम बढ़ा दो, मोटा मोटी दोस्तों 1000 आरपीएम के नीचे आपका सारा चक्की चलेगा, कहीं से प्रॉब्लम नहीं आएगी, ठीक है। अगर 30 इंची की चक्की है भैया तो आपको हल्का सा 1200 1300 आरपीएम बढ़ा दो ताकि आराम से चले। इंजन पे देखिए ज़्यादा लोड नहीं पड़ना चाहिए, क्योंकि कम आरपीएम में भी चलेगा, लेकिन क्या होता है ना कि वैसे मशीन ख़राब होने का डर होता है, तो इंजन पे ज़्यादा लोड ना दे, ठीक है। आरपीएम अगर है भैया, कंपनी अगर 1500 आरपीएम दी है तो उसका प्रयोग करें, कम आरपीएम मशीन को ना चलाए, इंजन पे भी लोड पड़ेगा, माल भी कम निकालेगा, इंजन का जो लाइफ है, उम्र है, कम हो जाएगी। तो आपको यहाँ पे ध्यान देने वाली बात है। और कोई ऐसा इंजन दोस्तों परफेक्ट नहीं होता।
हाँ, और अगर वीडियो की थंबनेल के ऊपर आए कि कौन सा कितने सिलेंडर का बैठाना चाहिए, अगर आपका काम बड़ा है तभी आप एक सिलेंडर से ज़्यादा का बैठाएं। अगर काम बड़ा है तो 2 ना आप 3 ही बैठाएं, क्योंकि एक तो ज़्यादा बिकता है इंजन और एक के बाद 3 बिकता है, 2 का सेल कम है। अगर आपका ज़्यादा बड़ा काम है तो एक के बाद 3 ही बैठाएं, नहीं तो आप एक सिलेंडर में काम चला सकते हैं, ठीक है। और एक सिलेंडर का जो दाम है दोस्तों मोटा मोटी 1,10,000 से 15,000 के करीब होगा, अभी शायद कुछ बढ़ा होगा तो मैं बता नहीं सकता, लेकिन इसके करीब ही आसपास ही आपका दाम है। वीडियो कैसा लगा हमें आप ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में, ठीक है। और ऐसे ही ढेर सारी वीडियो देखने के लिए आप हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब कर सकते हैं। यहाँ पे आप जैसा कि देख पा रहे होंगे ये दोस्तों जनरेटर बनाया गया है 22 HP 1 cylinder Eicher को, जिसके मदद से इलेक्ट्रिसिटी निकल रहा है और दोस्तों शादी में टेंट हाउस में प्रयोग होता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका RPM वाला बटन है भैया, ये टेम्परेचर का बटन है। वीडियो को लाइक करते रहना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मैं हूं विवेक सिंह, वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत बड़ा धन्यवाद।